हेलो फ्रेंड्स, मैं आज बना रही हूँ chicken gravy fry और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। और आप देख सकते हैं ये देखने में कितना ज़्यादा टेस्टी है, उतना ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और अगर आप इसे बना रहे होंगे तो आपको इसकी खुशबू इतनी अच्छी लगेगी कि आपके मुँह में पानी आ जाएगा। आपके घर वाले होंगे घर में तो वो भी कहेंगे, वाह भाई, क्या बन रहा है किचन में। तो चलिए आपको मैं बताती हूँ कैसे बनाना है, बहुत ही आसान है ये। आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच यहाँ पर बुक्की लाल मिर्ची और आधा चम्मच यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ और यहाँ पर आधा चम्मच से कम हल्दी डाली है और यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब इसे बहुत ही अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, सब जगह पर लगा लेंगे। और ये चिकन मेरा आधा किलो से थोड़ा सा ऊपर है ये। और हम यहाँ पर आधा नींबू का रस डालेंगे, इससे हमारे चिकन में थोड़ा खट्टापन आ जाएगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और इसकी स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी। ऐसा करने से बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी होता है। इसे हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, जब तक हम अपना मसाला तैयार करेंगे। एक छोटी चम्मच यहाँ पर काली मिर्च ली है और एक बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची ली है और एक इंच से बड़ी दालचीनी ली है और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी जावित्री ली है और यहाँ पर मैंने तीन लौंग लिया है और एक चम्मच जीरा और एक चम्मच अक्खी धनिया ली है मैंने। यहाँ पर सात से आठ मैंने लहसुन के पीस लिए हैं और इसे ग्राइंड करना है। और ये देखिए ये हो चुका है हमारा मसाला तैयार। और यहाँ पर मैंने एक बड़ी प्याज ली है और थोड़े से कड़ी पत्ता लिए हैं। और यहाँ पर मैंने चार चम्मच तेल डाल रही हूँ। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें अपनी प्याज डाल देंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है चिकन खाने में। आप चाहें इसे कभी भी बना सकते हैं, आपका जब भी मन करे। और इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है कि आपका मन ही नहीं भरेगा, आपका दिल करेगा कि आप इसे एक से दो प्लेट खा लें। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो इसे हम प्याज को ज़्यादा हम ब्राउन नहीं करने वाले हैं, बस इतना ही। और हम अपना मसाला डाल देंगे इसमें। थोड़ी देर के लिए हम इसे चलाएंगे और इसे थोड़ी देर के लिए हम पकाने वाले हैं जब तक ये मसाला ड्राई ना हो जाए। आप जब इस मसाले को इस तरह से पका रहे होंगे तो आपको इसकी खुशबू इतनी अच्छी लगेगी कि आपको फ़ौरन समझ में आ जाएगा कि ये चिकन आपका बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो यहाँ पर मैंने कड़ी पत्ता डाल दिया है कि मसाले में जब ये पकेगा कड़ी पत्ता तो इसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। और अब हम यहाँ पर अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन को डाल देंगे।
इस तरह से हमने जो मैरिनेट किया है, जिसकी वजह से इसमें चिकन की स्मेल भी नहीं आएगी। और अब देखिए हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है तो अब हम इसमें चिकन डाल देंगे और इसे अच्छे से हम चला लेंगे। और हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि हमारे चिकन में से ही पानी निकलेगा तो हम इसमें से ही पकाने वाले हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, थोड़ी सी ग्रेवी लगती है, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। किसी को ऐसी ग्रेवी वाली चिकन फ्राई बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो उनके लिए बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पर मैंने 10 मिनट के लिए रखा था, आप देखिए यहाँ से इसका पानी छोड़ दिया है। इसे हम पलट देंगे कि दूसरे साइड से भी पक जाए, इसका मसाला अच्छे से पके। आप पाँच से दस मिनट में आप इसको खोलकर ज़रूर देख लें। तो यहाँ पर मैं वापस से इसे कवर कर दे रही हूँ। तो अब मैं इसे खोल रही हूँ, देखिए कितना हुआ है। तो आप देखिए कितने अच्छे से पूरा पानी छोड़ दिया है। तो अब हम इसी में ही हम हरी मिर्ची डाल देंगे। अगर आपको स्पाइसी खाना पसंद है तो आप चेक करके ही डालिएगा। और यहाँ पर मैं काश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डाल रही हूँ और यहाँ पर एक छोटी चम्मच चाट मसाला डाल रही हूँ, जिसकी वजह से हमारा चिकन ये फ्राई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा और इसका टेस्ट आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। अब हम इसे ऐसे ही पकाने वाले हैं जब तक ये पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए। और यहाँ पर हम चेक कर लेंगे कि इसमें नमक बराबर है या नहीं है। तो हम इसी वक्त हम इसमें डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा नमक कम लग रहा था, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा और कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा, इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है इसमें। अगर आपको कड़ी पत्ती की खुशबू ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप इस वक्त छोड़ सकते हैं। तो हम ज़्यादा नहीं चलाएँगे, नहीं तो हमारा ये जो चिकन है वो टूट जाएगा। तो आप देखिए ड्राई होने के बाद ये कितना टेस्टी दिख रहा है और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। मेरे घर में तो ये इतना पसंद है कि मैं हफ़्ते में इसे दो से तीन बार ज़रूर बनाती हूँ। तो आप भी ट्राई कीजिए इसे। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मुझे लाइक कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा है। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी जाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको ऐसी मेरी वीडियो आती रहे और इतना आसान तरीके से रेसिपी आपको मिलती रहे। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी ये वीडियो देखने के लिए।